चलिए जी, इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं एक एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन। क्वेश्चन का स्टेटमेंट है, an observer from the top of a lighthouse 100 metre high above the sea level observe the angular depression of a ship sailing directly towards him change from 30 degree to 60 degree. Determine the distance travel by the ship during the period of the observation. इसने बोला है कि एक ऑब्जर्वर है जो कि 100 मीटर हाई पे है सी लेवल से, ठीक है। तो मान लो ये आपके पास 100 मीटर अबव हो गया, ये आपके पास सी लेवल हो गया, ठीक है। अब इस पर दो शिप को देखता है at an angle 30 to 60 हो जाता है जिसका, जो उसकी तरफ आ रहा है। मतलब पहले मान लो यहाँ पे था शिप, ठीक है, उसके बाद वो यहाँ पे आ गया, तो उसका एंगल पहले था 30, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन है तो आपको यहाँ से बनाना पड़ेगा, ये हो गया 30 और ये हो जाएगा 60, तो ये भी हो गया 30 और ये हो गया 60। इसकी हाइट है 100 मीटर, ठीक है। अब ये हो गया x, इसको लेट कर लिया y। तो उसने बोला है find the distance travel by the ship, मतलब आपको यहाँ से यहाँ जाने में x find करना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले इसको नेम देते हैं, ये ए बी सी डी, ठीक है। In right triangle A B C, A B C perpendicular A B upon में base B C, A B upon में B C is equal to tan sixty, tan sixty, ठीक है। ए बी की वैल्यू है हंड्रेड, बी सी की वैल्यू है y is equal to root three, तो यहाँ से hundred is equal to root three y, root three को डिवाइड में लेके आएँगे तो हंड्रेड अपॉन में root three is equal to y आ गया, ठीक है। अब in triangle A B D में, in triangle A B D में ए बी परपेंडिकुलर अपॉन में B D base, B D base, A B upon में B D is equal to tan thirty, A B is hundred, B D is x plus Y, ये आएगा one by root three, cross multiply hundred root three is equal to x plus Y. अब वाई की जगह पे वाई की value hundred by root three replace करते हैं, x plus is equal to hundred root three, तो आएगा hundred root three minus hundred upon में root three is equal to x. यहाँ से हंड्रेड कॉमन लेंगे तो आएगा root three minus one by root three, इसका एलसीएम लेंगे तो आएगा three minus one two, two into में हंड्रेड, टू हंड्रेड अपॉन में रूट थ्री। फिर इसका रेशनलाइज कराएँगे तो ये आएगा two hundred root three upon में three is equal to x. अब इसने बोला एक्स की value one point seven three two put करनी है, रूट थ्री की वैल्यू, तो यहाँ पे आएगा two hundred into one point seven three two upon में थ्री। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो one one five point four six metre आएगा। इसका मतलब डिस्टेंस ट्रेवल बाय शिप कितना हो गया, एक सौ पंद्रह पॉइंट चार छः मीटर। ठीक है जी, और ये इसका आंसर है।